नमस्कार दोस्तों, हिंदी चेसबेस इंडिया चैनल पर मैं niklesh jain आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि हमारे Viswanathan Anand जी 11 दिसंबर को 50 वर्ष पूरे करने वाले हैं अपनी उम्र के। इसी के उपलक्ष्य में हम उनके वीडियोस लेकर के आ रहे हैं, एक से एक बेहतरीन गेम। और आज मैं जो गेम चुनकर लाया हूँ यह है कार्याकिन के खिलाफ उन्होंने जीत दर्ज की थी काले मोहरों से खेलते हुए, विचकॉन्जी कोरस टूर्नामेंट, जो कि आप आजकल टाटा स्टील टूर्नामेंट कहलाता है। 2006 में 14 जनवरी को ये मुकाबला हुआ था, जिसमें Viswanathan Anand जी ने कार्याकिन को नजडोर्फ ओपनिंग का पाठ पढ़ाया था और दिखाया था कि नजडोर्फ कैसे खेलते हैं। तो ये मुकाबला आपके लिए काफी कुछ सीखने लायक हो सकता है। तो आइए देखते हैं क्या कुछ हुआ इस मुकाबले में। खास बात यह कि इस मुकाबले में आपको देखने के बाद ऐसा लगेगा कि जैसे ये गेम जो है डिजाइन किया गया हो, इस तरह से इसमें आक्रमण हुआ। शुरू होता है E4, C5, knight F3, D6, open Sicilian, D4, C into D4, knight D4, knight F6, knight C3, A6, bishop E3, E5, जो सबसे मेन लाइन है यहाँ पर आनंद चुनते हैं और कार्याकिन चुनते हैं knight B3, bishop E6, F3। F3 का मतलब साफ है, लॉन्ग कैसल होने वाला है और G4 H4 करके आक्रमण होने वाला है। इंग्लिश अटैक का सेटअप यहाँ पर तैयारी कर रहे हैं कार्याकिन। आनंद ने खेला bishop E7 normal, queen D2, castle और लॉन्ग कैसल। और इसके साथ ही ये बात साफ हो गई कि अब दोनों जो खिलाड़ी हैं वो एक दूसरे के राजा के ऊपर आक्रमण करने की कोशिश करेंगे अपने अपने प्यादों की सहायता से, अपने अपने पीसेस की सहायता से। और कौन सक्सेसफुल होता है, ये एक रेस शुरू हो जाती है यहाँ पर। यहाँ पर अनुभव सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ओके, नाइट BD7, तो जो आखिरी पीस है बोर्ड पर आनंद जी का, वो उन्होंने एक्टिवेट किया। सो यहाँ पर कार्याकिन इमीडिएटली खेलते हैं G4। अब यहां से आपको ऐसा लगेगा कि इस खेल में ब्लैक ठीक उसी तरह से आक्रमण का जवाब दे रहा है जिस तरह से व्हाइट आक्रमण कर रहा है। और यही इस खेल की खासियत है इस मैच की, कि आपको ये बहुत ही लगेगा कि ब्लैक की जो कैलकुलेशन है वो बहुत ही अच्छी है और उसे पता है कि कब क्या खेलना है यहाँ पर। तो आनंद ने जवाब दिया B5, G4 का जवाब B5, okay G5। तो यहाँ पर आप क्या उम्मीद कर सकते हैं, नाइट हटाएंगे। Viswanathan Anand जी खेलते हैं यहाँ पर B4, जवाब दिया कार्याकिन ने नाइट E2। अगर फॉर एग्जाम्पल आप सोचो कि यहाँ पर G into F6 मार दिया जाए तो B into C3 move के बाद प्रॉब्लम यह है कि F into E7 नहीं मारा जा सकता क्योंकि C into D2 check आ रही है और जैसे ही आप चेक बचाओगे आप क्वीन डाउन हो जाओगे क्वीन E7 के बाद। तो इसीलिए यहाँ पर जो सही चाल थी नाइट E2 वो खेली कार्याकिन ने। आनंद ने जवाब दिया नाइट E8, okay F4। तो यहाँ पर इमीडिएटली जो है कंटिन्यू यहाँ पर आक्रमण करना शुरू करते हैं कार्याकिन और पॉन स्टॉर्म लेकर के आ रहे हैं। F5 का थ्रेट है, F5 के थ्रेट के साथ हमारा बिशप जो है वो ऑलमोस्ट ट्रैप होने की तैयारी दिखती है। पर आनंद ने जवाब दिया यहाँ पर, आनंद जी ने A5 खेला, उनका थ्रेट है A4, continue F5 और आनंद जी जवाब देते हैं F4। ये बहुत ही रोचक पोजीशन है, नजडॉप में आपको हर मुकाबले में ऐसा देखने नहीं मिलेगा। ऐसा तभी होगा जब दोनों खिलाड़ी जीत के लिए जाना चाहते हो।
ओके, यहाँ पर जो कार्याकिन ने खेला वो था knight b d4, but for example अगर वो f into e6 मारते तो एक्चुअली में a into b3 बहुत क्रिटिकल है, क्योंकि अब a into यहाँ पर b into a2 आ रहा है और क्वीन के थ्रेट के साथ, क्योंकि अगर आप ये टेक करते हैं और तो पहली बात तो यहाँ पर आपको मारना फोर्स हो जाएगा, c into b3 मारेंगे तो समथिंग लाइक रुक a2 और ये ब्लैक के लिए फाइन है। पर अगर आप यहाँ पर something like e into d7 मारते हैं तो ये b a2 के बाद पोजीशन लॉस हो जाएगी, क्योंकि क्वीन बन रहा है मेट करते हुए, मेट के थ्रेट के साथ। ओके, सो यहाँ पर जो जवाब दिया उन्होंने खेला a4 के बाद नाइट b d4, मतलब अपना पीस दे रहे हैं क्योंकि उनको पता है कि बिशप जो है वो तो मर ही जाएगा, तो पॉन मिल रहा है उनको। Okay, e into d4, knight into d4, और यहाँ पर आनंद जी की जो तैयारी है वो बिल्कुल सही जाते हैं, मूव खेलते हैं b3, फिर से वही थ्रेट है b into a2। तो जवाब दिया यहाँ पर किंग b1 खेला कार्याकिन ने। अगर यहाँ पर c into b3 यहाँ पे भी मारते तो फिर से a into b3 आता, और अगर आप a3 वगैरह करते तो rook c8 check, king b1, bishop c4 और ब्लैक यहाँ पे फिर से फाइन है। ओके, तो उन्होंने जवाब दिया कार्याकिन ने किंग b1, तो आनंद ने खेला b c2 check, knight c2 and now यहाँ पर जो अगली मूव है ये बहुत इंपॉर्टेंट, देखने में ऐसा लगता है कि बिशप जो है वो ऑलरेडी ट्रैप है, बट गुड मूव आता है b b3। Okay, तो ट्रैप तो है लेकिन बदले में जो है हमारा पॉन जो है वो b3 के स्क्वायर पर पहुंच जाएगा। a b3, तो पॉन जो दिया था वो वापस मिला, a b3, now knight a3। और ऐसा लगता है देखने में कि वाइट का प्रॉब्लम थोड़ी देर के लिए सॉल्व हो गया है, नाइट ने कंट्रोल कर लिया है, क्वीन भी पास में है और अब वाइट की तरफ से पॉन स्टॉर्म जो है वो ज्यादा डेंजरस हो सकता है। लेकिन यहाँ पर जो आनंद जी की समझ और तैयारी है, वो जिस तरह से मोहरों को वो लेकर के आएंगे आक्रमण में, वो देखने लायक है। अभी देखिए ये सारे मोहरे ऐसा लग रहा है कि सब जाम है, अभी तो जल्दी जल्दी कोई आ नहीं सकता क्वीन साइड। लेकिन अब आप देखिए सबसे पहले तो वो नाइट इंप्रूव करते हैं e5 पर। ओके, कार्याकिन ने जवाब दिया h4। अब आनंद खेलते हैं रुक a5। रुक a5 एक बहुत ही एक्टिव मूव है बोर्ड पर, क्योंकि ये एक्चुअली पीछे से जगह बन रही है क्वीन a1 के लिए, और आनंद ने एक चाल छुपा के रखी है अपने, क्या बोल सकते हैं कि अपने दिमाग में, वो अब आगे आपको दिखेगी। कार्याकिन यहाँ पर खेलते हैं क्वीन c3, ये इंटरेस्टिंग मूव था बट आनंद ने बहुत अच्छे से इसको डील किया। उन्होंने खेला क्वीन a8। अब जैसे ही क्वीन a8 आया e4 पर प्रेशर है, सो बिशप यहाँ पर खेलना पड़ा g2। जैसे ही बिशप g2 आया तो अब ये जो अगला चाल है, आप चाहिए तो पॉज करके सोचिए कि आपके हिसाब से क्या होगा। आनंद जी ने यहाँ पे जवाब दिया नाइट c7, brilliant move, इसे सबसे बेहतरीन मूव कहा गया इस गेम की। अब आप देख सकते हैं कि नाइट b5 बहुत ही आक्रामक तरीके से आ रहा है, तो यहाँ पर कार्याकिन के पास मारने के अलावा ज्यादा कुछ चारा था नहीं, तो उन्होंने खेला, अगर मान लीजिए कि वो यहाँ पे खेलते बिशप b6 तो रुक इंटू a3 आता, b a3 and now knight b5, और ये पोजीशन भी विनिंग है क्योंकि क्वीन ए B3 और उसके बाद नाइट A3। तो ये भी विनिंग है पोजीशन। तो उन्होंने खेला यहाँ पर क्वीन इंटू C7, पर बात यहीं पे खत्म नहीं हुई। अब एक पीस दिया था, अब आया रुक FC8, मतलब दूसरा पीस ऑफर कर रहे हैं E7 पर, और यहाँ पे जाना ऑलमोस्ट फोर्स है। तो उन्होंने यहाँ पर खेला क्वीन इंटू E7। और अब यहाँ पर आप देखिए कि पॉज करके सोचिए कि आप ब्लैक हैं, दो पीस दे चुके हैं, कैसे आप इस गेम को जीतने की तरफ जाएंगे। रीजन ये है कि व्हाइट के कोई भी पीसेस जो है वो प्रॉपर कोऑर्डिनेशन नहीं है, मतलब उनके बीच में कोई यहाँ पर कोई प्लान नहीं है, और ब्लैक के सारे पीस जो है वो एक दूसरे की प्लान को कनेक्ट कर रहे हैं किंग के खिलाफ अटैक करते हुए। तो यहाँ पर पूरा जो मामला है वो इस बात को लेकर के है, क्योंकि व्हाइट का किंग बहुत वीक हो रहा है और कुछ खास रीजन से हो रहा है, इसीलिए ब्लैक ने अपने दो पीस दिए हैं ताकि व्हाइट का जो क्वीन है वो थोड़ा सा किनारे चला जाए और पीसेस डिफेंस में ना आ पाए। तो Viswanathan Anand जी की अगली चाल आती है यहाँ पर नाइट C4, excellent position है और उस पर ये मूव भी नेचुरल भी है और आप थोड़ा भी सोचेंगे तो आपको मिलेगी, क्योंकि आप मार नहीं सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ तो चेकमेट लगी हुई है, तो नाइट इंटू A3 एक ऑब्वियस थ्रेट आ रही है, तो इंतजार तो कर नहीं सकते और कोई पीस वहां पे पहुंच नहीं रहा है। तो यहाँ पर उन्होंने जवाब दिया G6, थोड़ा थ्रेट क्रिएट की। आनंद ने कैलकुलेट किया और इसको मार दिया H into G6, F into G6, और इस पोजीशन पे आनंद जी ने सोचा और उसके बाद उन्होंने knight A3 check, B A3 and now rook A3, और वहां पर अब मेटिंग थ्रेट्स की तैयारी है। यहाँ पर उन्होंने ऑलरेडी कैलकुलेट कर लिया था कि अगर क्वीन F7 आएगा तो किंग H8, BD4 अगर आता है, सोचिए पॉज करके मेट इन 2 है, रुक A1 check, force है बिशप A1 और क्वीन A2 checkmate हो जाएगा। और अगर तो उन्होंने खेला G into F7 check, तो आनंद जी ने पहले से तैयारी की हुई थी किंग H7, और आप देखिए चेक ही नहीं आ रही है, तो मजबूरी में चेक देने के लिए यहाँ पर कार्याकिन ने खेला F8 night बनाया, so rook into F8, queen into F8, और यहाँ पर भी क्वीन F8 मार के आनंद जीत सकते हैं आसानी से, लेकिन उन्होंने यहाँ पे खेला rook A1 check, king B2 फिर से चेक, रुक A2। अब अगर जाएंगे तब मार लेंगे rook into queen into F8, क्योंकि G2 का बिशप भी जो है वो अंडर अटैक रहेगा यहाँ पर और मेटिंग थ्रेट्स भी रहेंगी। तो उन्होंने खेला यहाँ पर किंग C3, कार्याकिन ने अगर मान लीजिए यहाँ पे किंग B3 खेलते तो queen A4 check, king C3, rook C2 check, king D3 और क्वीन C4 checkmate हो जाता। तो किंग C3 खेला उन्होंने, तो आनंद जी ने जवाब, यहाँ पर भी क्वीन इंटू F8 मार सकते हैं, बट उन्होंने नहीं मारा। उन्होंने खेला यहाँ पर, आनंद जी ने खेला queen A5 check. Okay, king C3 जाएंगे तो सेम चीज रिपीट होगी। उन्होंने खेला king D3, so now queen B5 check, king D4 only move है ऑलमोस्ट। किंग C3 अगर जाते हैं तो rook C2 check, king D4 और ये चेकमेट हो जाएगी क्वीन C4 से। तो उन्होंने खेला queen king D4, so now rook A4 check, force king C3, queen C4 check, और यहाँ पर रिजाइन कर दिया कार्याकिन ने, क्योंकि अगर वो कंटिन्यू करते इसको और किंग D2 जाते तो रुक A2 check और king E1, so queen E2 जो है वो चेकमेट हो जाती। तो एक बेहद बेहतरीन गेम, ऐसा लगता है आइडियल गेम है।
जिसे बनाया ही कुछ इस तरह से गया कि आपको देखने में मज़ा आए, और मुझे लगता है कि आपको देखने में मज़ा आया होगा। तो हमारी जो Viswanathan Anand जी के ऊपर सीरीज़ है वो यूं ही कंटिन्यू रहेगी। देखते रहिए ChessBase India. अपने सुझाव हमें लिखना ना भूलें, और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो शेयर और लाइक करना ना भूलें। ChessBase India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद।